मैं अभी Pujya Gurudevshri Rakesh ji का संदेश पढ़ने जा रहा हूँ। ओम श्री जिनेश्वर भगवते नमः। ओम श्री परम कृपालु देवाय नमः। Ahimsa Vishwa Bharti के संस्थापक भगवान महावीर के अहिंसा, शांति, समन्वय, मैत्री आदि के संदेश को विश्व भर में प्रचार कर रहे हैं ऐसे आदरणीय ACHARYA LOKESH मुनि जी, विराट और सरल व्यक्तित्व जिनकी पहचान है, ऐसे महाराष्ट्र के राज्यपाल माननीय श्री भगत सिंह जी कोश्यारी, भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग, खाद्य और सार्वजनिक वितरण तथा वस्त्र विभाग के केंद्रीय मंत्री एवं राज्यसभा के नेता माननीय श्री पीयूष जी गोयल, जीटो के संस्थापक सदस्य तथा निर्देशक श्री पृथ्वीराज जी कोठारी, घोड़ावत फाउंडेशन के संस्थापक और अध्यक्ष श्री संजय जी घोड़ावत और मंच पर उपस्थित सभी अन्य मान्य सदस्यगण, जीटो के अन्य सभी पदाधिकारी, कार्यकर्ता एवं इस सभा में उपस्थित सभी महानुभाव। यह मात्र परम कृपालु देव श्रीमद राजचंद्र जी की करुणामयी कृपा और असीम अनुग्रह का प्रताप ही है कि आचार्य श्री लोकेश मुनि जी ने आप सभी सम्माननीय अतिथिगण की उपस्थिति में हमें Ahimsa International Award से सम्मानित करने आमंत्रित किया है। इस हेतु हम आपके अत्यंत आभारी हैं। आपका यह प्रेम भरा सम्मान हमें हमेशा निष्काम सेवा करने के लिए प्रोत्साहित करता रहेगा। मैं व्यक्तिगत रूप से इस समारोह में उपस्थित होना चाहता था, परंतु अचानक ही माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी के एक कार्यक्रम में जाने की आवश्यकता के कारण इस समारोह में नहीं पहुंच पाऊंगा और इसलिए आप सभी का क्षमा प्रार्थी हूं। यहाँ यह कहना अनुरूप होगा कि सेवा ये तो आत्मा के करुणा रूपी गुण का स्वाभाविक परिणमन है, जिसका प्रेम द्वारा, श्रम द्वारा, समय द्वारा, धन द्वारा, वस्तु द्वारा, यहाँ तक कि मुस्कान द्वारा भी वितरण हो सकता है। किसी भी साधक के जीवन में सेवा अनिवार्य होती है। साधक दूसरों के कल्याण हेतु, दूसरों के सुख हेतु अपना योगदान देना अपना कर्तव्य मानता है, सौभाग्य समझता है। अर्थात साधना और सेवा सहवर्ती है, दोनों साथ साथ है। ऐसा कदापि नहीं है कि अभी साधना की जाए और बाद में सेवा की जाए। जैसे एक पक्षी को ऊंचे गगन में उड़ने के लिए दोनों पंख की आवश्यकता होती है, वैसे ही साधक भी साधना और सेवा के समन्वय से आत्मविकास की ऊंचाई को आसानी से प्राप्त करता है। Shrimad Rajchandra Mission Dharampur का मिशन संदेश यही है, अपने शुद्ध स्वरूप को पहचाने और अन्य की निष्काम सेवा करें। अर्थात स्व और पर कल्याण का भाव और प्रयास सहवर्ती है। वस्तुतः राम का नाम भी ले और राम का काम भी करे, यही राम की सच्ची भक्ति है।
मित्रों, साधना और सेवा जुड़वा है, अनासक्ति और शुद्ध प्रेम जुड़वा है। जैसे जिंदा रहने के लिए श्वास लेना और श्वास छोड़ना दोनों अत्यंत आवश्यक है, वैसे ही साधक के जीवन में साधना और सेवा दोनों आवश्यक है, साथ साथ है। श्वास का लेना अर्थात अंतर्मुख पुरुषार्थ करना साधना है और श्वास का छोड़ना अर्थात प्रेम का वितरण वही सेवा है। Shrimad Rajchandra Mission Dharampur के सेवा यज्ञ का मूल परम कृपालुदेव श्रीमद राजचंद्र जी है और इसमें कई निष्काम सेवाभावी साधकों का योगदान है। इनके प्रयासों से यह सभी सुंदर सेवाएं संभव हुई है। अतः इस अवार्ड के हकदार भी यही है। करुणा मूल रूप से संक्रामक है। सुखी व्यक्ति ही दूसरे की मदद कर सकता है, दूसरों को सुखी कर सकता है। जब हम सेवा करते हैं तो हमें महसूस होता है कि हमें एक सुंदर अवसर प्राप्त हुआ है। यह प्रभु की कृपा है। प्रभु ने हमें अपना माध्यम बनाया है। अंततः हमारे अंदर यह प्रेम का, करुणा का, सेवा का, दूसरों का दुख दूर कर उसे सुखी करने का गुण विकसित हो और हमारा अहम भाव पूरी तरह से विलीन हो जाए। यही परम कृपालुदेव से प्रार्थना करता हूँ। इसी मंगल भावना से अंत विराम लेता हूँ। सत्पुरुषों का योग बल जगत का कल्याण करे। अस्तु।